तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी crime tak फैमिली अच्छी होगी। आज मंगलवार, ट्यूसडे, गहमा गहमी बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन मुंबई में फिल्म इंडस्ट्री में ड्रग्स को लेकर आज पार्लियामेंट में भी इशू उठा। कल रवि किशन ने उठाया था कि फिल्म इंडस्ट्री में ड्रग्स का चलन बढ़ गया है, उसको रोकना चाहिए, जिस पर आज जया बच्चन ने कहा कि उन्हें बड़ा अफसोस है कि पूरे फिल्म इंडस्ट्री को इस गंदगी का हिस्सा बताया जा रहा है, जबकि ऐसा है नहीं। कुछ लोग ज़रूर लेते होंगे, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री को बदनाम ना किया जाए कुछ ख़ास वजहों से, कुछ ख़ास लोगों के लिए। तो उसको लेके भी पॉलिटिक्स और वो सारी चीज़ें शुरू हो गई। रिया केस में अभी तक और कोई अपडेट है नहीं। उनके वकील जो हैं वो ऑर्डर की कॉपी उन्हें लेट मिली, उसके बाद अभी स्टडी कर रहे हैं, फिर बॉम्बे हाई कोर्ट में जाएंगे। और जो मेरी खबर है वो ये भी है कि वो शायद इंतज़ार कर रहे हैं कि सही जज किस दिन बैठेंगे। एक अंदर की चीज़ है वो आपको अब बताता हूँ। बहुत सारे ऐसे वकील हैं अपने जो दोस्त हैं, अदालत चूँकि क्राइम रिपोर्टिंग में पुलिस, वकील, अदालत, इन सब का हिस्सा बनना पड़ता है आपको, इनके बीच में उठना बैठना पड़ता है। तो एक अच्छा वकील कौन होता है? एक अच्छा वकील वो होता है जो अच्छी सिर्फ वकालत नहीं करता, अच्छी दलील नहीं देता, अच्छे से केस तैयार नहीं करता, बल्कि एक अच्छा वकील ये भी है जो कानून के गलियारों में मशहूर है, वो ये है कि उस वकील का जज के साथ कैसा रिलेशनशिप है, कैसा रिश्ता है, जज के साथ कैसी बनती है उसकी। कई ऐसे वकील हैं जिनकी कई जजों के साथ अलग-अलग ट्यूनिंग होती है, तो अगर आपके साथ ठीक है ट्यूनिंग तो फिर आपके केस जीतने की भी गुंजाइश ज़्यादा है। अब इसको आप जैसे भी लीजिए, लेकिन ये एक नंगा सच है कि बहुत सारे अच्छे वकील बनने के लिए, अच्छी वकालत के लिए आपकी अपनी मेहनत के अलावा ये भी बड़ा मायने रखता है कि किस अदालत में किस जज के साथ आपके कितने अच्छे रिश्ते हैं, और उन रिश्तों की वजह से कई केसों पे असर पड़ता है। तो खबर ये भी है कि जो रिया के वकील हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं सही दिन का कि उनके मन माफिक वकील किस दिन होंगे, वो जज, और शायद उसी हिसाब से केस लगे। एनसीबी की अपनी कार्रवाई जारी है, ईडी भी कार्रवाई जारी है, लेकिन ईडी और सीबीआई लगभग अभी खामोश है, क्योंकि जो मेन मेन सारे कैरेक्टर थे पूछताछ हो चुकी, जो हंगामा था, जो शोर शराबा, जो भाग दौड़, मीडिया, कैमरा, जो चाहे सुशांत के घर के चारों चश्मदीद हों, रिया चक्रवर्ती हो, भाई हो उसका, वो सारी चीज़ें निपट गई हैं। तो अब सीबीआई अपनी आराम से बाकी तफ्तीश कर रही है। और दूसरी खबर ये आई है कि एम्स की जो फॉरेंसिक टीम है, शायद वो 20 सितंबर, पहले 17 सितंबर था कि वो अपनी रिपोर्ट देंगे, 20 सितंबर तक वो अपनी रिपोर्ट देंगे। और इस डिले की एक वजह ये भी बताई जा रही है कि जो विसरा सैंपल मुंबई के कलीना फॉरेंसिक लैब से लाकर एम्स में दोबारा टेस्ट किया जा रहा है, उसकी रिपोर्ट लेट आएगी। इस वजह से 20 सितंबर तक वो अपनी रिपोर्ट सीबीआई को देंगे, जिससे पता चलेगा कि पोस्टमार्टम और विसरा रिपोर्ट में कोई गड़बड़ी थी या नहीं थी। तो यह है कुल मिलाकर अपडेट।
कई और को स्टार के ड्रग्स में नाम आ रहे हैं, जो कुछ लोगों ने बयान दिए उसमें एक नया नाम आ रहा है सारा अली खान का भी, जिन्होंने उनकी एक फिल्म में साथ में काम भी किया था। तो जांच जारी है। यह है टोटल अपडेट। अब आते हैं आज की अपनी कहानी पर। किसी देश के लिए अपने देश के वास्ते जासूसी करना इज्जत और फ़ख्र की बात होती है। जान जोखिम में डालकर ख़बरें निकालना, सूचनाएं हासिल करना, और एक जासूस की ज़िंदगी हमेशा ख़तरे से भरी होती है। लेकिन कोई अपने ही देश के ख़िलाफ़ जासूसी करने लगे तो फिर उसे सीधे और साफ लफ्ज़ों में गद्दार कहते हैं। ये कहानी एक ऐसी ही हिंदुस्तानी महिला की है और कहानी कोई इतिहास के पन्नों में नहीं है दर्ज, ये बहुत हाल की है, सिर्फ दस साल पुरानी है। <coughs> 2010 की बात है। 2010 अप्रैल का महीना था, शायद 24 अप्रैल, और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल है जो टेररिस्ट और बाकी चीज़ों को हैंडल करती है। बड़े अच्छे अच्छे अफसर इसमें से निकले हैं, मेरे बहुत सारे इसमें दोस्त भी हैं। तो स्पेशल सेल को एक केस दिया गया था ऊपर से और कहा गया था कि आप दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचिए, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और वहाँ से आपको एक लेडी आ रही है, उनको अरेस्ट करना है। स्पेशल सेल की टीम वहाँ पहुँचती है। एयरपोर्ट से एक लेडी बाहर निकलती हैं। उनके पास ऑलरेडी डिप्लोमेटिक पासपोर्ट था। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट आमतौर पर उन्हीं लोगों के पास होता है जो बड़े ओहदे पे होते हैं। और इन महिला का ख़ास तौर पर यह था कि ये बहुत ख़ास इसलिए थी कि ये पाकिस्तान के इस्लामाबाद हाई कमीशन में, इंडियन हाई कमीशन में तैनात थी और सेकंड सेक्रेटरी इनका पोस्ट था, लेवल था। तो पाकिस्तान जैसे देश में जहां हमेशा उथल पुथल रहता है, जहां हमेशा इंडिया और पाकिस्तान के जो एम्बेसी में काम करते हैं उन पे खुफिया एजेंसियों की बड़ी नज़रें रहती हैं कि कोई जासूसी तो नहीं कर रहा है, कोई दुश्मन से तो नहीं मिल गया, कोई कागजात तो नहीं चुरा रहा, कोई सूचनाएं तो लीक नहीं कर रहा है। तो इन दो जगहों पे, चाहे पाकिस्तान की एम्बेसी में इंडिया में जब पोस्टिंग होती है तो पाकिस्तान भी बड़ी नज़र रखता है अपने उन तमाम स्टाफ पे। इसी तरह से इंडिया की भी जब पाकिस्तान में पोस्टिंग होती है, जो लोग वहाँ काम करते हैं पाकिस्तान की एम्बेसी में, हमारी खुफिया एजेंसी और हमारी विदेश मंत्रालय, चूँकि एम्बेसी के स्टाफ तमाम जो हैं वो फॉरेन मिनिस्ट्री के अंडर में आते हैं, विदेश मंत्रालय, तो उनकी बड़ी नज़र होती है, रॉ की बड़ी नज़र होती है कि हमारा कोई स्टाफ मिल तो नहीं गया, दुश्मनों ने अपने जाल में तो नहीं फंसा लिया। तो इस्लामाबाद के इंडियन एम्बेसी में तैनात एक लेडी 24 अप्रैल 2010 को इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बाहर आती हैं। जैसे ही बाहर आती हैं उन्हें बड़ी हैरानी होती है क्योंकि बाहर आने के बाद अचानक सादी वर्दी में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के लोग उन्हें घेर लेते हैं, बाहर लेकर आते हैं, गाड़ी में बिठाते हैं और सीधे लोधी कॉलोनी स्पेशल सेल के दफ्तर ले जाते हैं। तब तक उन महिला को पता भी नहीं था कि उनके साथ क्या हो रहा है। वो बता रही हैं कि मैं फॉरेन मिनिस्ट्री में काम करती हूँ, इंडियन हाई कमीशन में हूँ, सेकंड सेक्रेटरी हूँ।
बट कोई जवाब नहीं दिया जाता, स्पेशल सेल के दफ्तर लाया जाता है और इसके बाद उन्हें बताया जाता है पहली बार कि आपको यहाँ क्यों लाया गया। उनके पास से कुछ बैग में जो सामान था उसमें तलाशी ली जाती है, सात पेपर निकलते हैं। वो पेपर वो थे जो उनके उस काम के हिसाब से उनके पास नहीं होने चाहिए थे, वो कुछ खुफिया डॉक्यूमेंट्स थे और जो उनका पेशा था वहाँ पे उस हिसाब से उनको अपने साथ लेके वो ट्रैवल भी नहीं करना चाहिए था। इन लेडी का नाम था माधुरी गुप्ता, उम्र तिरपन साल, 53, 2010 में, अब 63 हो गई। और इनके ऊपर इल्ज़ाम जो उनको सुनाया गया उस वक्त, वो कहा गया कि आप पे इल्ज़ाम है कि आप पाकिस्तान के लिए जासूसी करती थी। इसके बाद इनको स्पेशल सेल ने लंबी पूछताछ की, अदालत में पेश किया गया, फिर कस्टडी ली गई और फिर पूरी पूछताछ के बाद एक कहानी सामने आती है। माधुरी गुप्ता दिल्ली के रहने वाली थी। इनके माँ और बाप साउथ दिल्ली में रहते थे। एक भाई था, भाई यूएस शिफ्ट हो गया और अमेरिका में ही काम करने लगा। ये यहीं थी, पढ़ाई लिखाई में तेज़, जासूस बनने का शौक था, लेकिन जासूस बन नहीं पाई। फॉरेन मिनिस्ट्री में नौकरी लगी। उसके बाद ये दिल्ली में रही पहले और दिल्ली में इन्होंने काफ़ी काम किया। दिल्ली के अलावा फिर ये बगदाद गई, बगदाद के अलावा कुआलालंपुर गई और ऐसी कई जगह पे इनकी पोस्टिंग हुई। आखिर में फिर 2007 के आसपास इनसे कहा गया कि आपको पाकिस्तान जाना है और पाकिस्तान में प्रेस एंड इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में स्टाफ बनाकर इनको भेजा गया। उसकी वजह यह थी कि इनकी उर्दू बहुत अच्छी थी और ये उर्दू की कहानी भी ये थी कि एक तो जासूसी करनी थी, तरक्की करना था, तो इन्होंने पहले ही उर्दू बाकायदा ट्यूटर रखा, उर्दू सीखी और यहाँ तक कि फिर बा-, बाद में जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जाकर पर्शियन फ़ारसी भी सीखी और उसका भी कोर्स किया। 2007 में ये पाकिस्तान पहुँचती हैं। पाकिस्तान में सेकंड सेक्रेटरी इनका पोस्ट और काम इनका ये था कि पाकिस्तान के छपने वाले तमाम उर्दू न्यूज़पेपर को ये ट्रांसलेट करके उसमें वो ख़बरें जो हिंदुस्तान के काम की चीज़ें हों वो आगे बढ़ाएंगी। उर्दू के अच्छी जानकार, यही काम करना है इनको। और इसके अलावा जो प्रेस ब्रीफिंग होती थी, जो पाकिस्तान के मीडिया के लोग आते थे, उनके साथ इनके मतलब आपको राब्ता कायम करना है और प्रेस ब्रीफिंग और बाकी चीज़ों के लिए, तो ये उनका काम था। बट ये शुरू से चाहती थी कि इनको एक जासूस के तौर पर रखा जाए, वो पूरा नहीं हुआ मकसद।
तो वहाँ पे अब उर्दू अखबारों के ट्रांसलेशन से काम शुरू करती हैं और धीरे धीरे फिर प्रेस ब्रीफिंग के ज़रिए पाकिस्तान के मीडिया के से इनका संबंध बनता है, जान पहचान होती है। ख़ास बात यह थी कि इनको महंगे परफ्यूम, अच्छी ड्रेसिंग, कपड़े महंगे, ये सारी चीज़ों का बड़ा शौक़ था और इसी वजह से पाकिस्तान मीडिया के ज़रिए कुछ पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी के लोगों की इन नज़रों में आई। और हमेशा हर देश में जो इस तरह के एम्बेसी में लोग होते हैं उनमें एक तरह से घुसपैठ के लिए लोग ढूंढते हैं किसी कमज़ोर कड़ी को। तो जिस तरीके से बेतकल्लुफ़ी से बातें करना और फिर ये लोगों से घुलना मिलना जल्दी शुरू किया माधुरी गुप्ता ने, ये बात पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी तक पहुंची और कहा कि ये कमज़ोर कड़ी है, अगर इसको शीशे में उतारा जाए तो काम बन सकता है। दूसरा, उनके ज़रिए जब उनकी मुखबिरी शुरू की पाकिस्तानी अथॉरिटी ने, तो पता चला कि वो शॉपिंग और इन सब चीज़ों के बड़ी शौकीन, पैसों की बड़ी ज़रूरत, क्योंकि ख्वाहिशें बड़ी थीं। तो ये सारी चीज़ें वो थी कि जिसके ज़रिए आप किसी को जाल में फांस सकते हैं। इसी के बाद पाकिस्तान सीक्रेट सर्विसेज ने इंडियन एम्बेसी में घुसपैठ के लिए माधुरी गुप्ता को निशाना बनाने का फैसला किया। इसके बाद एक एजेंसी का आदमी, जो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी का, जिसका निक नेम था राना, वो राना अपने आप को उसने एक जर्नलिस्ट बनाया, उसके कार्ड वार्ड तैयार हुए। उसके बाद वो इस्लामाबाद की एम्बेसी में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान अक्सर आने लगा और इसी ब्रीफिंग के दौरान एक दूसरे पत्रकार जो पहले से आया करते थे, उसने राना का इंट्रोडक्शन माधुरी से कराया। इसके बाद राना और माधुरी, माधुरी चूँकि वहीं पे अपने घर पे आसपास रहती थी, तो कई बार फिर मिलना जुलना शुरू हो गया। राना की उम्र भी करीब पचपन साल के आसपास थी और माधुरी की उम्र भी तिरपन के कुछ आस साल और पाँच छः या कुछ साल अब रह गए थे उनकी रिटायरमेंट में। तो दोनों की अब दोस्ती धीरे धीरे शुरू होती है। राणा अपनी पूरी जाल में फांस लेता है, पैसे खर्च करता है और फिर दोनों में एक तरह से इश्क शुरू हो जाता है। अब माधुरी के घर राणा का आना जाना शुरू होता है, राणा इधर उधर घुमाता भी है और इसी दौरान में अब राणा को ये पता चलेगा कि माधुरी पैसों के लिए कुछ भी कर सकती है। इसी दौरान दोनों के बीच में संबंध बने और उस संबंध के कुछ तस्वीरें राणा ने उतार ली और फिर शुरुआत में कुछ छोटी कि मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे मेरा नाम हो जाएगा, कोई ख़बर दे दो, छोटी मोटी जानकारी उसने माधुरी से ली, लेकिन वो एक चारा था क्योंकि असली जानकारी कुछ और चाहिए थी। इसके बाद धीरे धीरे वो पूरी जब जाल में फंस गई तब उसने अपना असली वो बताया कि मुझे ये इन्फॉर्मेशन चाहिए, तुम्हें जितने पैसे चाहिए तुम्हें देंगे। लेकिन माधुरी को लगा कि ये गद्दारी होगी देश से, लेकिन वो ऑलरेडी कदम बढ़ा चुकी थी। फिर पैसे का लालच था। इस दौरान में राणा ने बाकी रही सी कसर पूरी कर दी, जो तस्वीरें थी उन दोनों की। उसने कहा कि मैं इसको लीक कर दूंगा, तो एक तरह से ब्लैकमेल भी किया। माधुरी उसके आगे झुक गई और इसके बाद वो जब तब वो क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स जो कि उसको नहीं देना चाहिए, वो सारी सूचनाएं अलग-अलग देना शुरू कर देती है। सारी सूचनाएं वो हासिल करती है एम्बेसी से, उसके बाद अपने घर जाती और अपने घर के कंप्यूटर से और अपने एक दूसरे जो उसने एक मेल आईडी क्रिएट किया था उसके ज़रिए वो पाकिस्तान के उस सीक्रेट सर्विस के शख्स को, राणा को, ये सारी जानकारी मुहैया कराती। बदले में उसे पैसे मिलते और पैसे उसके सारे पाकिस्तान के बैंक में ट्रांसफ़र हो रहे थे। कुछ उसने दिल्ली के भी बैंक के नंबर दिए थे। इस दौरान में कुछ ऐसी चीज़ें हुई, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि सिर्फ दिल्ली से गई नहीं, दिल्ली से और पाकिस्तान में वहाँ पे जो एम्बेसडर हैं उन तक होनी चाहिए थी, उसकी जानकारी पाकिस्तान की सरकार तक पहुँच गई। तो ये बड़ा एक खलबली मचा कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये अभी तक तो दो चार लोगों के लेवल पे बात थी। तो यहाँ पे कुछ दाल में काला नज़र आया और उसके बाद रॉ ने और फॉरेन मिनिस्ट्री ने यह तय किया कि इस्लामाबाद की एम्बेसी के स्टाफ पे नज़र रखी जाए। इसके बाद हर एक की निगरानी शुरू हुई। धीरे धीरे हर एक की निगरानी में पाया गया कि बाकी सबका रूटीन ठीक है, एम्बेसी का काम होता है, उसके बाद कुछ लोग उसी कंपाउंड में हैं, कुछ अपने घर चले जाते हैं, घर के बाद कहीं कुछ फैमिली या दोस्तों के साथ मिलना जुलना, उसका भी पीछा किया गया, कोई एबनॉर्मल चीज़ मिली नहीं। लेकिन जब माधुरी गुप्ता की मुखबिरी की गई तो कई चीज़ें सामने आई। एक ये पता चला कि कोई एक शख्स जो उनके घर आता जाता है वो राणा था। राणा के बारे में जब पता किया गया तो पता चला ये तो पाकिस्तानी सीक्रेट सर्विस का है, आईएसआई का नहीं था। फिर उनके बैंक और इस सारी डिटेल्स की तलाशी ली गई तो दिल्ली के कुछ बैंक में पैसे मिले, वो पैसे जो जिसका कोई अकाउंट नहीं था कि कहाँ से आए। डाउट शुरू हुआ। इसके बाद एक आखिरी कंफर्मेशन के लिए ये तय किया गया कि इसमें कितनी सच्चाई है और क्या ये वाकई डॉक्यूमेंट्स बाहर लीक कर रही है। एक झूठी खबर पाकिस्तान इस्लामाबाद एम्बेसी में पहुंचाई जाती है और जानबूझ के उसको इस तरह से वहाँ पे लीक किया जाता है जो स्टाफ के सामने कि अगर इनमें से कोई होगा तो वो पाकिस्तानी एजेंट को ज़रूर देगा। ये बात माधुरी गुप्ता तक भी पहुंचती है और माधुरी गुप्ता ये इन्फॉर्मेशन राणा को लीक कर देती है। उसके बाद पता चला कि दो चार दिन के बाद वो पलट के आ गया कि ये खबर भी पाकिस्तान तक पहुंच गई है। तो ये जाहिर हो गया कि इसमें माधुरी इन्वॉल्व है और ख़बर चूँकि झूठी थी इसी के बाद तय हुआ कि अब माधुरी को पूछताछ करनी चाहिए। लेकिन ये था एक इशू कि माधुरी को पाकिस्तान में अगर एम्बेसी में ही पता चल गया कि उसके ऊपर शक है और वो पाकिस्तान के लिए जासूसी कर रही है, हमें पता चल गया है, तो फिर एक झमेला और बखेड़ा खड़ा हो जाएगा। लेकिन अब उसे इंडिया लाना है और इंडिया में कैसे उसको लाया जाए कि उसको शक भी ना हो, क्योंकि कुछ वक्त पहले ही वो वापस इस्लामाबाद भी गई थी, तो छुट्टी भी नहीं दे सकते और शक भी नहीं होनी चाहिए। इत्तफाक से फिर ये तय हुआ उसी वक्त एक सार्क मीटिंग थी कुआलालंपुर में, तो उस कुआलालंपुर की सार्क मीटिंग में, चूँकि पाकिस्तान भी सार्क का हिस्सा है, शामिल होना था, तो मैसेज दिया गया माधुरी गुप्ता को कि सार्क मीटिंग के लिए कुछ एजेंडा तैयार करना है। चूँकि पाकिस्तान के मीडिया में इस मीटिंग को और बाकी चीज़ों को लेके क्या कुछ छप रहा है, चल रहा है, तुम उर्दू के सारी चीज़ें ट्रांसलेट कर रही हो, तो तुम इसमें हेल्प कर सकती हो उसको तैयार करने में, उस नोट को तैयार करने में और उस इन्फॉर्मेशन को तैयार करने में। तो आप सार्क मीटिंग से पहले नई दिल्ली आ जाइए और इसकी आप हेल्प कीजिए दो दिन के लिए और फिर आप वापस चले जाइए। माधुरी गुप्ता को भनक भी नहीं लगी। वो 24 अक्टूबर 2010 को दिल्ली लैंड करती हैं। इसी बहाने उनको बुलाया गया था। इधर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को ये जानकारी दे दी गई थी। उसके बाद वो उतरती हैं, डिप्लोमेट जो उनका पासपोर्ट है उसके साथ उसका कलर अलग होता है, और फिर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के शिकंजे में आ जाती हैं और इसके बाद फिर उनसे पूछताछ होती है सारी, और फिर वो धीरे धीरे अपना सारा खुलासा करती हैं। इस पूरी पूछताछ के दौरान जो उन्होंने कही वो कई चीज़ें हैरान करने वाली थी। एक ये कहा कि हाँ, मैंने जासूसी की और मुझे इसका कोई अफसोस नहीं है। मैं ये जासूसी अपने जो सीनियर अफसर उनको सबक सिखाने के लिए करती थी, इसलिए कि वो लोग नाकाबिल हैं, वो कामचोर हैं, उनको काम नहीं आता, और जो हम लोग मेहनत करते हैं वो दिल्ली में, नई दिल्ली में सरकारों के आगे रख कर बेच कर और वाह वाही वो लोग लूट लेते हैं और हम सारी मेहनत हमारी बर्बाद हो जाती है। पाकिस्तान की एम्बेसी में रहने के दौरान वहाँ पे इस्लामाबाद में कहा कि मैंने अपने बलबूते पे इंडिया के लिए जासूसी करने की कोशिश की, लेकिन मुझे मेरे अफसरों ने हड़का दिया और कहा कि जो तुम्हारा काम है तुम सिर्फ वही करो। माना कि हाँ, मैंने डील के लिए पैसे लिए और ये सब कुछ, लेकिन मैंने वो किया क्योंकि मुझे बदला लेना था अपने सीनियर अफसरों से, क्योंकि वो मुझे जासूसी करने नहीं दे रहे थे और उसके अलावा मुझे आगे पोस्टिंग अच्छी जगह और चाहिए थी, यूएस में, इसके अलावा इंग्लैंड में, लेकिन मुझे वो पोस्टिंग भी नहीं मिल रही थी। सारी चीज़ें हुई। इसके बाद जो सबसे ख़तरनाक बात आई सामने वो ये आई कि उसी वक्त छब्बीस से ग्यारह उससे पहले हो चुका था और लगातार भारत सरकार डोजियर पे डोजियर पाकिस्तान को दे रहा था और हाफिज़ सईद और तमाम लोगों के ख़िलाफ़ वहाँ पे मुकदमा इंटरनेशनल में भी ये इशू उठ रहा था।
तो उसको लेके जो भी हमारी तैयारी और मांग होती थी वो भी पाकिस्तान को पहले से पता चल जाती थी। तो माधुरी गुप्ता के ऊपर बाकी जितने जो कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट्स थे वो देने के साथ साथ जो इल्ज़ाम तो लगे तो लगे, क्योंकि उसमें एक ये भी था कि छब्बीस ग्यारह से रिलेटेड जितने भी केस थे और इंडियन गवर्नमेंट की जो पॉलिसी थी या कुछ उस पर प्लानिंग थी कि कैसे पाकिस्तान को घेरना है, कैसे वहाँ की अदालतों में ये सारी चीज़ें देनी है, क्योंकि वहाँ अदालत में ही मुकदमा दर्ज हुआ था, उसको लेके छब्बीस ग्यारह और ख़ासतौर पर कसाब, माधुरी गुप्ता ने राणा को बहुत सारी जानकारी लीक कर दी थी और इसका भी कई काफ़ी नुकसान हुआ था। तो ये सारी चीज़ें बाद में उनके सारे ईमेल्स, ये सारी जो जानकारी दी थी उसको खंगाला किया और आखिर में ये पाया गया कि हाँ, माधुरी गुप्ता ने हिंदुस्तानी होते हुए पाकिस्तान के इस्लामाबाद के एम्बेसी में काम करते हुए पाकिस्तान के लिए जासूसी की और इसके विजय जो वजह थी एक ये थी कि उनको पैसे चाहिए थी, पैसे चाहिए था और दूसरा ये कि जासूसी का जो शौक़ था वो जासूसी का पूरा नहीं कर पाए, तो इसके ज़रिए वो हालांकि देशद्रोह और गद्दारी का तमगा लेकर ये काम किया। और तीसरा ये कि अपने सीनियर अफसरों को सबक सिखाना चाहती थी। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिसमें आप जासूसी के लिए बड़ा गर्व महसूस होता है, लेकिन जब आप अपने ही देश के ख़िलाफ़ जासूसी करने लगें तो वो गद्दारी की कैटेगरी में आता है। तो हाल के ज़माने में, हाल के दिनों में अगर हम देखें तो एक महिला जिसका एक लंबा करियर था, तिरपन साल की उम्र, करीब बीस पच्चीस साल से ज़्यादा फॉरेन मिनिस्ट्री में गुजार दी, अलग अलग देशों में काम किया, काबुल गई, बगदाद गई, दिल्ली में रही। और ये भी कहते हैं कि शायद अगर ये इस्लामाबाद का अगर उनका टेन्योर पूरा हो जाता तो उसके बाद उन्हें लंदन या यूएस भेजने की भी बात आ रही थी, क्योंकि अपने काम में माहिर और हरफन मौला थी, इसमें कोई शक नहीं था, लेकिन ख्वाहिशें और बाकी चीज़ें बहुत ज़्यादा थीं और इसी लालच में फिर ऐसा हुआ कि इज़्ज़त भी गई, नाम भी गया, गद्दारी का तोहमत अलग लगा। तो ये थी कहानी एक ऐसी जासूस की जिसने दुश्मन मुल्क के लिए जासूसी की अपने देश के ख़िलाफ़। कहानी में आज इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। कोशिश यही है मेरी कि अगर जब तक रिया और सुशांत केस में कोई ऐसी खबर ना हो जो आप तक पहुंचाना चाहिए या इनसाइड स्टोरी ना हो जो आपको बतानी चाहिए, तो तब तक कहानी का सिलसिला कुछ वापस जैसे पहले था वैसे ही होगा। तो कल भी कोई नई कहानी होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। Thank you very much.